नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं महात्मा गांधी जी की जन्मकुण्डली। महात्मा गांधी कहें, बापू कहें, राष्ट्रपिता कहें, ज्योतिष जो सीखना चाहता है उसको ज्योतिष के न्यूमेरिकल करने के लिए कहा जाता है, यानी उसके क्वेश्चंस करने के लिए कहा जाता है। चाहे कोई कितने ही वर्षों से कोई ज्योतिष के अध्ययन में है, पुस्तकें पढ़ रहा है, गुरुओं से दीक्षा ले रहा है, जब तक वो कुंडलियां नहीं देखेगा। भाई हमारे गुरुओं ने भी हमें यही बताया था, भाई आपने अगर हज़ार डेढ़ हज़ार कुंडलियां देखी हैं तो ही आप किसी और के भविष्य को देखने में सक्षम है, नहीं तो आप लर्नर यानी सीखने वाले तो हो सकते हैं, बताने वाले नहीं हो सकते हैं। तो अगर हम उस श्रेणी में जाना चाहते हैं कि भाई हम दूसरे को भी बता पाएं, तो ज्योतिष के न्यूमेरिकल करने चाहिए। न्यूमेरिकल यानी उसके, जैसे आप भी अगर बचपन में थोड़ा याद करें, हम जब गणित पढ़ा करते थे तो गणित के कितने ही सूत्र अच्छे से हम उसको याद करते जाएं करते जाएं, जब तक वो सूत्र हम खुद से न्यूमेरिकल उसके उसके जो प्रश्न उत्तर उसके सॉल्व नहीं करते थे, तब तक लाभ हानि के जो हम फॉर्मूले याद करते थे या ए प्लस बी का होल स्क्वायर याद करते थे, उसका कोई फायदा नहीं। इसलिए हमें ध्यान रखना है कि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आपने कितनी कुंडलियों का अवलोकन किया है, कितनी कुंडलियों को देखा है। कुंडलियाँ किसी की भी हो सकती हैं, हमारे पड़ोसियों की हो सकती हैं और हमारे घर वालों की हो सकती हैं, लेकिन ये प्रसिद्ध कुंडलियों में जब हम डिस्कशन में लाते हैं तो सभी को लगभग चीज़ें पता होती हैं। व्यक्तिगत किसी की कुंडली के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं जाना जा सकता, लेकिन प्रसिद्ध कुंडलियों के बारे में डाटा ज़्यादातर आपको कहीं ऑनलाइन या इंटरनेट में मिल जाता है आसानी से। इनके बारे में पुस्तकें भी हैं, उनके बारे में पढ़ा जा सकता है। तो अब आज हमने आज एग्जाम्पल चार्ट के रूप में महात्मा गांधी राष्ट्रपिता बापू का चार्ट लिया है, और हर प्रकार से जो व्यक्ति इस इस रूप को समझना चाहता है, महात्मा गांधी जी के जन्म कुंडली के रूप को, तो वो एक एक भावों को अच्छे से रिलेट करने का प्रयास करे तो समझ जाएगा कि किस प्रकार की रेजिस्टिव पावर कितना ज़्यादा झेलने के बाद भी वो डटे रहे। तो मुख्य मुख्य बिंदु हमने यहाँ स्लाइड में भी दिए हुए हैं। जैसे किसी भी कुंडली को आप देखते हैं, सबसे पहले हम किसका ध्यान लगाते हैं, भाई लग्नेश और राशि के स्वामी की स्थिति क्या है। वो फर्क नहीं पड़ता है कि वो उसके साथ कोई शत्रु बैठा है द्वंद्व में, लेकिन अगर लग्नेश और राशि का स्वामी मजबूत स्थिति में है, बात बन गई। हम दूसरे के, चाहे हमें कैसा ही माहौल मिले, हम क्योंकि हमारा खुद का घर है, लग्नेश का जैसे आप देख रहे हैं, लग्नेश यहाँ वीनस यानी शुक्र स्वग्रही होके बैठे हुए हैं।
खुद का घर है भाई, यहाँ कोई भी आता है अंततोगत्वा घर वाले का ही बल माना जाएगा। इसी प्रकार से राशि का स्वामी, राशि कौन तय करता है? चंद्रमा तय करता है। अब इनका राशि का स्वामी खुद अपने ही राशि में बैठा हुआ है। कर्क राशि को एक स्पेशल एडवांटेज होता है, यानी जो दिलों पर राज कर सकता है वो कर्क लगन और कर्क राशि। ये हमने पहले भी विचार किया था, जैसे भगवान राम आ, मन पर राज करते हैं, ठीक हो गया। तो इस प्रकार से ध्यान रखना है कि आ, समय को क्या प्रिय है वो अलग बात है, लेकिन आ, काल के ऊपर भी जो महाकाल है उसको क्या प्रिय है वो हमें ध्यान, जैसे समय को तो मेष लग्न बहुत प्रिय है, लेकिन जब परमात्मा आ रहे हैं, जो आ, मर्यादा पुरुषोत्तम आ रहे हैं, तो वो कर्क लग्न और कर्क राशि लेकर आ रहे हैं, ठीक हो गया। और अधूरे ज्ञान से किसी जन्म kundli का अवलोकन या बायस्ड होकर नहीं करना है कि भाई हम महात्मा गांधी जी के अहिंसा परमो धर्मा वाली फिलॉसफी में मानते हैं कि नहीं मानते हैं, बायस्ड होकर नहीं करना है। जो अध्ययन करना है एकदम अनबायस्ड होकर कि भाई अपने को हो सकता है, भाई ये तो अपने को सभी को मानना पड़ेगा कि मेरे दादा परदादा, आपके दादा परदादा सभी महात्मा गांधी राष्ट्रपिता के फॉलोवर रहे हैं। बहुत बड़े भक्त, भक्तों में मैं तो बहुत बड़ा भक्त कहूंगा क्योंकि ये भगवत गीता को अपनी मां की संज्ञा देते थे महात्मा गांधी, तो आप समझ सकते हैं। और कई लोग इनको कई दफा पार्टी के साथ जोड़कर देखते हैं, आप पढ़ लीजिएगा इनकी जीवनी के बारे में। स्वयं इन्होंने कहा था महात्मा गांधी की मेरे जीवन में मैंने किसी पार्टी के साथ अगर अपना नाम जोड़ा है, मेरी ये इच्छा है कि जैसे ही देश आजाद हो वो पार्टी पूरी तरह से आ, उसका उसको मिटा दिया जाए, वो उनकी इच्छा है। इसलिए उनको आपको किसी राजनीतिक जीवन में भी जोड़कर नहीं देखना है, वो तो पूरी तरह से राजनीति से मुक्त एक एक महात्मा ही, महात्मा यानी महान आत्मा। तो वो चीजें हम कैसे पूरी दुनिया, यहां तक कि जो नोबेल पुरस्कार देती है उसको भी एक अफसोस रहता है कि भाई महात्मा गांधी को आ, इतना उनका पूरे दुनिया में नाम रहा, साउथ अफ्रीका में नाम रहा, इंग्लैंड की आ, कह सकते हैं उन्होंने नींव हिला दी अंग्रेजों की, या ब्रिटिश बर्तानिया उन्होंने नींव हिला दी उस शांति के ध्वज के तले। और ऐसा भी नहीं कि वो लड़कर, शांति के अपनी उस पेशेंस के कारण। तो वो उनको ये रहता है अफसोस कि हमने महात्मा गांधी को क्यों उस समय रिकॉग्नाइज नहीं किया, उनको तो नोबेल पीस अवार्ड देना चाहिए था। ये दमखम ऐसे ही नहीं मिलता है। मतलब आप कभी एक बार अपने ऊपर विचार करके देखें कि आपने इंग्लैंड में जाकर सबसे बड़ी कानूनी पढ़ाई पढ़ी, उसके बावजूद भी सब त्याग दिया इनका जीवन ही इस प्रकार का रहा कि कभी जैसे एक बार मांसाहार खाने का प्रयास भी किया, वो उनको पचा, डाइजेस्ट ही नहीं हुआ है, तो उन्होंने ये तय किया महात्मा गांधी ने, भाई मैं पूरी तरह शाकाहार ही रहूंगा, ठीक हो गया। और एक जैसे महा एक सन्यासी रहता उस प्रकार का जीवन इन्होंने जिया। तो वो किस प्रकार से समझ में आता है, क्योंकि कई जैसे अब इसमें आपको पापकर्तरी समझ में आता होगा कि भाई लग्न दोनों तरफ से घिरा हुआ है क्रूर ग्रहों से, उसके बावजूद भी ये तो ख्वाब है, इस इस यश का तो हम खाली कल्पना कर सकते हैं। महात्मा गांधी के यश के आसपास भी किसी आ, नहीं ला सकते हैं, सब सभी गांधी ईरा के ही पार्ट हैं, ठीक हो गया। तो जबरन कुछ थोपने का काम नहीं करना है। इसमें आप भी कभी विचार कीजिएगा जो इस फिलॉसफी में मानते हैं कि नहीं मानते हैं कि भाई गांधी ईरा से अपना थोड़ा अलग विचार है। जो भी हिंसा परमो धर्मा जो मानते थे वो भी महात्मा गांधी जी को अपना सर्वे सर्वा बापू कह के बुलाते थे। आप समझ रहे हैं ना, बापू यानी पिता, ठीक हो गया। तो राष्ट्रपिता की संज्ञा ऐसे ही नहीं दी जा सकती है, इसलिए जोश में आके कुछ बोल देना वो अलग बात है, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये एक महाज्ञान महासागर की बात करता है। वो किस कहां से समझ में आती है? वो सबसे पहला तो हमने जनरली हमारे वीडियो में ये बात बताते हैं कि भाई यश के लिए हम केंद्र भावों को देखते हैं, ठीक हो गया। और भाई हमें बनी बनाई लक्ष्मी मिल गई तो हम लक्ष्मी त्रिकोण यानी एक पांच नौ को शामिल करते हैं, ठीक हो गया। तो इसका स्वामी तो shani तो बैठा अपने सैड मूड में, हालांकि वो भी उसका जैसे कहते हैं वृश्चिक राशि का जो ये स्वभाव है चीजों को जैसे पुरातत्व विभाग वाला जांच पड़ताल करने का, तो ये जो पुरातन चीजें होती है उन पर क्योंकि इसको प्राइमरी एजुकेशन माना जाता है सेकंड हाउस को, ठीक हो गया, हमारा प्रॉमिसिंग नेचर माना जाता है। तो महात्मा गांधी ने किसी भी फिलॉसफी को ब्लाइंडली फॉलो नहीं किया, पहले उन्होंने खुद परखा कि ये कितना ज्यादा इसको ये सही है नहीं है, और उस प्रकार से जो भी समाज की कुरीतियां थी उनको दूर किया, उसके खिलाफ भी आवाज उठाई। ये तो क्या होता है कई दफा दूसरा भाव हमारा एकदम बली है, तो जो हमें परिवार से मिला है उनको हम एज इट इज मानते हैं, इसको बोलते हैं मॉरल वैल्यू। तो वो खुद से उन्होंने उसके लिए द्वंद्व भी किया है, जहां लगा भी हमारे कुछ कोर में कुछ ऐसे कमी आ गई है उसको सुधारा जाए, और सबको सब में वो परब्रह्म परमात्मा को ही देखा करते थे। तो इस प्रकार का द्वंद्व भी समझ सकते हैं। और सबसे बड़ा तो देखिए, जब कभी भी लग्नेश बैठे तो अपने जीत तो उन्हीं की हो रही है, लेकिन उनको डेली बार बार बताने वाले कि भाई आ, आपको संघर्ष तो करना ही पड़ेगा, अनफेवरेबल हालात बनाने वाले प्लैनेट साथ ही बैठे हैं। जैसे शुक्र के साथ में यहां पर मैलेफिक प्लैनेट मंगल बैठा है, ठीक हो गया, और मंगल नवमेश को भी यहाँ प्रभावित कर रहा, हालांकि ये राजयोग है, ठीक हो गया, नवमेश के साथ लग्नेश का मिलना, लग्न में ही मिलना, प्रबल raj yoga है ये, ठीक हो गया। उसके बावजूद भी जब इस प्रकार का द्वंद्व हमारी राशि में भी बनता है और हमारे लग्न में भी बनता है, तो आदमी डेली कोई ना कोई चैलेंजेस बनाता है, उनको स्वीकार करता है और उन पर जीत हासिल करता है। कोई भय नहीं था, मतलब कुछ नहीं, खाली एकदम महात्मा की तरह और उस, उस उसी उसे एक माने एक छड़ हाथ में लिए हुए हैं और धोती पहनी हुई है और पूरी अंग्रेजी फौज के सामने डटे रहते थे। तो ये बल लग्नेश और राशि का स्वामी स्वग्रही है और केंद्र में सात सात ग्रह, केंद्र माने विष्णु हाउसेस जो यश की बात करता है, ठीक हो गया। तो सात सात ग्रह केंद्र में आ रहे हैं, कितनी बड़ी बात है। तो आप समझ सकते हैं कि यश के लिए तो केंद्रों में आना पड़ेगा, बहुत एफर्ट्स कराते हैं जब केंद्र में इतने ग्रह आते हैं, लेकिन उतना ही ज्यादा यश, ठीक हो गया। कहीं भी आप चले जाएं, दुनिया में 200 से ज्यादा देश है, कहीं भी आपको आ, अगर भारतीय मिलेंगे, भारतीय नहीं मिलते हैं तो उसके वो वो फिलॉसफी है जो गांधी जी की फिलॉसफी, अहिंसा परमो धर्मा, वो फिलॉसफी के मानने वाले मिलेंगे तो आपको महात्मा गांधी या गांधी जी की फिलॉसफी मिल जाएगी दुनिया के लगभग सभी देशों में, ठीक हो गया। तो इसीलिए इन इन व्यक्ति की राजनीतिक दृष्टि से हम किसी के साथ भी कल्पना तुलना नहीं कर सकते, मतलब कल्पना में भी नहीं आ सकता कि तुलना करें। वो तो खुद ही कह रहे हैं, हम जिनके साथ इनकी तुलना करते हैं वो तो खुद ही कहते हैं ये मेरे बापू हैं, ये मेरे पिता हैं, ठीक हो गया। तो हमें भी मानना पड़ेगा। आप भी कभी विचार कीजिएगा कि क्या मेरे परदादा दादा इनके फॉलोवर नहीं थे? निश्चित रूप से थे, ठीक हो। कई दफा हम पार्टीशन में आ, मानते हैं कि भाई, लेकिन थोड़ा और गंभीरता से पढ़ेंगे समझ में आएगा। पार्टीशन में आपको ये विचार करना चाहिए कितनी रियासतें थी, अगर सारी अलग हो जाती तो क्या होता, ठीक हो गया। महात्मा गांधी साथ में थे, सरदार वल्लभ भाई वल्लभ भाई पटेल साथ में थे, और वो महात्मा गांधी को ही अपना सर्वे सर्वा मानते थे। उन्होंने इतनी रियासतों को एक करा ली। इस बात का भी हमें आ, वो होना चाहिए कि कम से कम ऐसा तो नहीं हुआ कि 543 अलग अलग हो गए रियासतें, इकट्ठा हो गया। इंसान तो हमेशा ही दुख को मेरा क्या चला गया, कहता जी हमसे पाकिस्तान छिन गया, उसी के बारे में बोलते हैं, लेकिन क्या प्राप्त हुआ ये कितनी बड़ी बात है। अगर कहीं ऐसा हो जाता भी दिल्ली अलग राष्ट्र बन जाए और पंजाब अलग राज्य बन जाता तो हमारा, माने पंजाब अलग राष्ट्र बन जाता तो क्या हालात होते हैं हमारे। हाँ, तो इसीलिए हमें हमारा बहुत बड़ा हमें तो शुक्र मनाना चाहिए कि उस समय सबको बांधने वाले ऐसे नेता थे, ठीक हो गया। अब लोग इसमें अलग अलग प्रकार की गणनाएं करते हैं, भाई हालात वैसे बने हुए थे कि जिसमें कोई ऐसा, वो तो और ज्यादा बढ़ सकता था, लेकिन हमें यही संतोष बनना चाहिए कि चलिए पाकिस्तान और बांग्लादेश बनकर भी बहुत बड़ा हिस्सा इकट्ठा रहा, एकत्र रहा, ठीक हो। कि इंसान की ये फितरत होती है, क्या मिला उससे संतोष नहीं है, क्या चला गया उसी को देखता रहता है और अपना भला जो मिला उससे नहीं कर पाता है। तो पहले हमें ज्योतिष में आने से पहले उनके व्यक्तिगत जीवन को समझना पड़ेगा, तभी तभी ये ज्योतिषी सूत्र हमारी कुछ मदद कर पाएंगे। जैसे चौथा भाव केतु डिटैचमेंट लाता है, ठीक हो गया, या वो चीजें कहीं ले लेता है हमसे, छीन लेता है। तो बड़ा ज्यादा महात्मा गांधी के जीवन में माँ के प्रति कहता है ना अभी सदैव माँ शब्द बहुत रहा और उनसे मिलने की ललक कि भाई मुझे भी कोई पुचकारे, मुझे भी कोई संभाले, तो वो रहा। और केतु ने इनका माँ के साथ जब छीन लिया तो फिर ये अपने भगवत गीता को ही माँ मान लिया उन्होंने, क्योंकि केतु मोक्षा प्लैनेट भी माना जाता है और मोक्षा हाउस में बैठा हुआ है। तो हमें ये बात याद रखनी है कि जहां जीवन में सुख की बात आ रही है वहां अगर केतु बैठ जाता है तो सामान्यतः हम अच्छा नहीं मानते हैं सामान्य दृष्टि से, क्योंकि भाई ये तो लौकिक सुख दे छीन लेगा हमारा। लेकिन आप देख रहे हैं महात्माओं के और भक्ति आंदोलनों में बड़े बड़े भक्तों के जीवन में मोक्षा हाउसेज में इस प्रकार के प्लैनेट संबंध बनाते हैं चार आठ बारह में, ठीक हो गया। तो आ, माँ को तो शुरुआत से यानी इनके जीवन में बड़ा रहा कि भाई माँ सदैव मेरे साथ रहे, तो माँ के जाने के बाद भी उन्होंने भगवत गीता को अपनी माँ माना। कभी भी परेशान होते थे तो भगवत गीता को पढ़ना शुरू कर देते थे और भगवत गीता का कोई ना कोई श्लोक वो ऐसा मिल जाता था कि उसका उत्तर, जो भी प्रश्न महात्मा गांधी जी के जीव चल रहा है उसका उत्तर और वो मुस्कुरा जा लेते थे, हाँ कैसा कितना बढ़िया बनाया है। कभी भी किसी पंथ को थोपा नहीं और सभी धर्मों में सभी पंथों में बराबर उसी ब्रह्म को देखा, ठीक है। ये एक महात्मा एक बहुत बड़े योगी ही कर सकते हैं। और बैरिस्टर होने के बाद इतने ऊंचे शिक्षा लेने के बाद चाहते तो सुखी जीवन ले सकते थे, ठीक हो गया। एक सामान्य व्यक्ति जिसके पास कुछ नहीं है वो कभी ऐसी कल्पना करता है तो थोड़ा फिर भी आता है समझ में कि त्याग था लेकिन बहुत ऊंचे दर्जे का नहीं था। जिसके पास सब कुछ है वो ऐसे भी कुछ भी ना करते तो वो बहुत बढ़िया रह सकते थे, उसके बाद भी वो एक तपस्वी की तरह रहे। तो इसलिए ये ये दर्शन बड़ा गंभीर दर्शन है और बड़ा विचार करके किसी को भी, क्योंकि हमने पहले भी समझाया है कि डिनाई तो करना ही नहीं है जब तक उसकी डेप्थ तक ना जाए। ये जरूर कहना कि थोड़ा कम समझ में आता है हमको वो वाला दर्शन, गांधी जी का फिलॉसफी थोड़ा कम समझ में आता है, लेकिन वो सच में एक उच्च कोटि के संत ही माने जा सकते हैं। तो ये सब आ, किसके कारण? गांधी जी की कुंडली में लग्नेश मालव्य योग बना रहा है। लग्न में अगर बली होकर हमारा लग्नेश बैठ जाता है या शुक्र मालव्य योग केंद्र में बना रहा उच्च का बैठा है तो बहुत बढ़िया माना जाता है, ठीक हो गया। और शुक्र को हम आ, बड़ा उनको ये ये, ये दोनों ही बड़े अच्छे मातृत्व भावना कूट कूट कर भरी हुई है। ये भी फीमेल जेंडर माना जाता है आ, माने वीनस लग्नेश, और इसी प्रकार से चंद्रमा को भी फीमेल जेंडर माना जाता है। तो मां के प्रति अगाध श्रद्धा या मातृभूमि के प्रति अगाध श्रद्धा दिखाई देती है। ठीक हो गया, उसको हम चंद्र कुंडली से भी समझ सकते हैं भाई एक दो तीन चार, ठीक हो गया। क्या पढ़ रहा है? वीनस का हाउस, और वीनस स्वग्रही होकर बैठा है। वो द्वंद्व जरूर है, मंगल पूरी तरह मालिक है और वीनस जो है फीमेलिक है, और मरकरी दोस्त होकर बैठा हुआ है लग्नेश के घर में, ये भी प्रबल राजयोग है। तो और क्या चीज है जो इस कुंडली को बहुत बली बना देती है? लग्न चंद्र कुंडली से सात ग्रह केंद्र में महान यश दिलाने वाले बने। ठीक हो गया, लग्न से और चंद्रमा भी केंद्र में है तो चंद्रमा से भी सात सात ग्रह केंद्र में आ रहे हैं, बहुत बड़ा कारण है यश बढ़ाने का। नौमेश जो हमारे भाग्य की बात करता है, हमारे धर्म की बात करता है, नौमेश बुध के साथ लग्नेश शुक्र लग्न में राजयोग बना रहे, प्रबल राजयोग है। ठीक हो गया, इसी प्रकार से लग्न चंद्र कुंडली अनुसार प्रबल गज केसरी योग दशम से दशम है। ये भी बहुत, यानी उनका कर्म क्षेत्र सदा एक बोल्ड कर्म दिखाई देता है। भाई जैसे जैसे हम यहां से समझते हैं तो चंद्रमा बैठे हैं अपने घर में, ठीक हो गया। राहु सामान्यतः हम क्या बोलते हैं, किसी की कुंडली में ऐसा बनेगा, अभी तेरा तो तेरा तो करियर खराब है, ग्रहण लगा हुआ है। अब आप देख रहे हैं महात्मा गांधी जी के जीवन में डेली चैलेंजेस आते थे और उसको ओवरकम करते थे, उस पर जीत हासिल करते थे और बिना वेपन के, वेपन वालों से लड़ते थे। ये मतलब आप समझ सकते हैं, एक संन्यासी ही कर सकता है एक, मतलब जैसे हम आ, बात करते हैं अपना राजा सगर के साठ हजार पुत्र वेपन के साथ पूरी एक आर्मी जैसे थे, साठ हजार बहुत होते हैं। और कपिल मुनि ने जल की कुछ बूंदें डाल दी, सब ध्वस्त हो गए। तो महात्मा गांधी के पास कुछ नहीं है और पूरी बटालियन की बटालियन एक साथ है, हजार हजार दो हजार जवान एक साथ खड़े हैं, उनको कुछ नहीं कर सकते थे। और करते भी तो वो समझते थे कि भाई हम इनका सच में कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ये भावना कहां से आ रही है? ये भावना कर्म क्षेत्र में इतना बली होके चंद्रमा बैठा। और यहां से अगर गिनते हैं, यहां से गिनते हैं दशम में, तो दशम से दशम में गज केसरी योग बन रहा है, आ, बहुत अच्छा अच्छा माना जाएगा। ठीक हो गया। और हम यहां से भी समझ सकते हैं, अगर इसको ध्यान से देखें, देखिए ये तो लग्न से दशम भाव की बात कर रहा है, और अगर हम चंद्र कुंडली से दशम देखते हैं तो चंद्र कुंडली से बन जाता है ये दशम। तो इस प्रकार का संयोग बिरला ही मिलता है जब इस प्रकार के गज यानी एक हाथी, केसरी यानी शेर जंगल में। तो अगर ये दो पशु हमारे जंगल के आधिपत्य में आ जाते हैं तो फिर हमें किसी जानवर से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। तो गज केसरी योग के समान, तो इनका महान यश देखने वाला था, वो लग्न कुंडली से भी दिखाई देता और चंद्र कुंडली से भी दिखाई देता है। माने हम जब स्वयं बहुत ज्यादा अच्छा महसूस करते हैं, यानी चंद्र कुंडली से वो भाव बलि समझ में आता है, तो आत्मविश्वास की जरा भी कमी नहीं होती है। कई बार क्या होता है यार, सोसाइटी तो उसको बहुत आत्मविश्वासी मानती है, लेकिन वो स्वयं अपने आप को थोड़ा दब्बू मानता है। वो तब होता है जब लग्न से वो भाव बलि आ रहा है, चंद्र से कमजोर आ रहा है। अभी देख रहे हैं आप, स्पेशली जो कार्य क्षेत्र की बात हो रही है, वो तो दोनों से ही बड़ा जबरदस्त आ रहा है। गज केसरी योग वो चाहे आप लग्न से देख लें दशम भाव में और चंद्र कुंडली से देख लें दशम भाव में, क्या जबरदस्त कॉम्बिनेशन आ रहा है। तो इस प्रकार के जब ग्रह और कहीं और नहीं टिके हुए हैं, समाज में परिवर्तन इसी प्रकार की कुंडलियां लाती हैं जहां केंद्रों में इतने ग्रह आ गए हैं। एफर्ट्स तो मैंने बताया, विष्णु हाउसेस एफर्ट तो मांगते ही हैं। मतलब मेरी दृष्टि से सबसे बड़ा कारण रहा केंद्रों में इतने हाउसेस, माने इतने प्लैनेट का आना, और उसमें भी लग्नेश अपने घर में है, राशि स्वामी अपने घर में है, आनंद हो। अब देख रहे हैं पाप कर्तरी भी क्या बिगाड़ पाएगा, ठीक है, पाप कर्तरी होता है होने दो, हम चैलेंजेस तो फेस कर करेंगे लेकिन उन पर जीत हासिल करेंगे। इसलिए पाप कर्तरी से या ग्रहण दोष से ऐसे परेशान नहीं होना है, ठीक हो गया। तो वही मैं कह रहा था कि हम खाली सूत्रों को पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, न्यूमेरिकल हम कर नहीं रहे हैं, यानी कुंडलियां लगा नहीं रहे हैं, तो कैसे समझ में आएगा। इसलिए हम अपने चैनल में भी कोशिश करेंगे कि हर चौथे दिन पांचवें दिन हमें आपको एक न्यूमेरिकल जरूर दें। पहले शुरुआत करेंगे प्रसिद्ध कुंडलियों से, उसके बाद बाद में हम शुरुआत करेंगे कुछ ऐसे जो गंभीर ऐसे कुछ रोग हैं, वो कुछ ऐसे हमारे पास जो डाटाबेस है उससे आपको कुंडलियां देंगे, ठीक हो गया। तो जरूरी है वो चीजें, बिना न्यूमेरिकल के खाली कई फॉर्मूले हमने क्रैम किए हुए हैं, कोई फायदा नहीं है। माइंड में यही चलता रहेगा भाई पाप ग्रह खराब होते हैं, केंद्र में ये हो जाता है। तो अब देख रहे हैं आप सभी के जीवन में मैंने क्या बताया था, आइडियल सिर्फ कल्पना में होता है, वास्तव में नहीं होता है। और अगर आइडियल हम कुंडली आ, मान लेते हैं तो आपको मैंने पहले भी बताया था सात ग्रह आइडियल माना जा सकता है, वो एग्जिस्ट हो ही नहीं सकता है कभी भी, यानी सात ग्रह कभी उच्च के आ ही नहीं सकते हैं, ठीक हो गया। वो गणित का ऐसा सूत्र अटकता है, तो इसलिए आदर्श खाली कल्पना में।
इसलिए अगर हम दो ग्रह स्वग्रही हैं, तीन ग्रह स्वग्रही हैं, एक ग्रह उच्च का है, आनंद हो, वही जीवन हमें चाहिए। जिसको यश की कामना ज्यादा हो वो केंद्रा, जिसको धन की कामना हो वो एक पांच नौ के स्वामी या एक पांच नौ माने या तो अपने घर में बैठे हो एक पांच नौ के स्वामी, या वो केंद्र के साथ मिलकर प्रबल राजयोग बना रहे हो, ठीक हो गया। और लौकिक संसार में वैसे इनकी ज्यादा, इन भावों की ज्यादा चर्चा करते हैं, क्योंकि ये भी धन भाव में या धन योग में माने जाते हैं, ठीक हो गया। एकादशेश और द्वितीय भाव के स्वामी की स्थिति क्या है। अब जैसे एकादशेश का जो स्वामी है ना, लाभ भाव स्वामी अपने से दो होकर बैठा हुआ है, ठीक हो गया। अपने से दो यानी धन की बात करता है वैसे। और बारहवां भाव वैसे आ, वैसे महात्मा गांधी को महात्मा बनाने में विदेश भूमि का बहुत बड़ा योगदान रहा, ठीक हो गया। वैसे वो बन गए थे इंग्लैंड में जाकर, पढ़ाई पूरी हो गई, फिर वो उन्होंने ये कहा कि ठीक है हम अपने राष्ट्र में ही अब देंगे, तो राजकोट में इन्होंने अपना बना भी लिया था, सेवाएं देना भी शुरू कर दिया था, परमार्थ के लिए वकालत के कई उन्होंने केसेस लिए। फिर ऐसा जीवन में कुछ ऐसा डिफिकल्टीज आई कि उन्होंने तय किया कि अब हम साउथ अफ्रीका जाएंगे, और वहीं उनके लिए एक बहुत बड़ा महान यश का कारण बना, ठीक हो गया। साउथ अफ्रीका में कुछ द्वंद्व, अब कर्म क्षेत्र में तो द्वंद्व डेली रहेंगे रहेंगे, चैलेंजेस रहेंगे रहेंगे। जैसे वो फर्स्ट क्लास का टिकट खरीद कर उन्होंने ट्रैवल कर रहे थे तो उनको ट्रेन से उतार दिया गया। इस अपमान को चाहते वो चुपचाप अपने मन में रखते, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं फिर ऐसा नहीं होगा। वो तो जीवन में जो प्रारब्ध लेकर आए हैं वो करवाते हैं, नहीं तो क्या है, धन तो तभी भी वो कमा सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा अब मैं ऐसे नहीं जी सकता हूं। उन्होंने अपने आत्म सम्मान को जगाया कि भाई ऐसे जीना संभव नहीं है कि ऐसे ही किसी ने ट्रेन से उतार दिया और बल प्रयोग किया मुझ पर बिना किसी कारण के। और तब उन्होंने उस गंभीरता को और समझा कि भाई मैं तो टिकट लेकर चढ़ा हूं ऐसा, और कोई और व्यक्ति तो क्या करेंगे ये लोग। उस गंभीरता को समझा और पूरे एक क्रांति यानी ज्वाला से ज्वालामुखी बन गया, और उसी से लाखों करोड़ों लोग जुड़ गए, ठीक हो गया। तो ध्यान रखना है कि इच्छा पूर्ति या जो आय भाव का स्वामी वो बारहवें भाव में बैठा हुआ है। सामान्यतः बारहवां भाव खर्च का भाव माना जाता है, तो लाभ की तरफ उन्होंने महात्मा गांधी ने जन ज्यादा ध्यान भी नहीं दिया कि भाई मुझे मिलना चाहिए। लेकिन क्या कोई इन, इन सन्यासी को कोई कमी रही किसी चीज की? बोलने भर की देर होती थी, सब कुछ आ जाता था, ठीक हो गया। तो आ, किसी भी प्लैनेट के ऐसे कॉम्बिनेशन को आपको सिर्फ यही तरीका है, आप आ, समझ सकते हैं कि 800 करोड़ से ज्यादा आबादी है, कितने कॉम्बिनेशन अलग अलग, और कई लोग ऐसे कॉम्प्लेक्स कॉम्बिनेशन लेकर महान यश है उनके पास, आराम से जी रहे हैं वो, जिसको हम बोलते हैं भाई ये ग्रहण योग है, पाप कर्तरी में है और केंद्राधिपति दोष में आ रहा है। इसीलिए दोष दृष्टि को मुक्त करने के लिए एग्जाम्पल ज्यादा से ज्यादा हमें डिस्कस करने चाहिए। और इसमें क्या बल दिखाई देता है आपको? लग्न तथा लग्नेश शुक्र के द्वितीयस्थ shani और द्वादशस्थ सूर्य के कारण पापकर्तरी योग भी है, ठीक हो गया। तो ये लग्न लग्नेश है, इसके दूसरे और बारहवें में पाप ग्रह है, ठीक हो गया। तो समझ में आता है कि भाई शरीर को इस प्रकार का संकट रह सकता है। अब इसमें ये आता है कि भाई इनको, इनकी असमय इनको कह सकते हैं प्राणों को न्यौछावर कर दिया देश के लिए, या अग्नि अस्त्र से इनकी हत्या की गई, तो उसका कारण क्या दिखाई देता है? कहते हैं लग्नेश शुक्र के साथ हिंसक मारकेश मंगल भी है, जो अग्नि अस्त्र से हत्या का कारण बना, ठीक हो गया। तो पहली दफा तो मैं दोबारा क्लियर कर रहा हूं, कभी भी मारकेश को बार बार खराब नहीं समझना है। कई कुंडलियों में मैं जब चर्चा करते हैं कहते हैं जी मेरी तो मारकेश की दशा चल रही है। दशा ऐसे नहीं है, जब कभी कोई व्यक्ति बहुत बीमार रहता है कोई इस प्रकार का, तब हम देखते हैं मारकेश, नहीं तो वो धनेश है और वो वैवाहिक संबंध देने वाला होता है। बहुत लोगों का विवाह ही मारकेश के दशा में होता है, ठीक है भाई, कुटुंब भाव का स्वामी है ना वो वो तो हम तब देखते हैं जब विशेष रूप से कोई गंभीर उसको बीमारी चल रही है, तब हम कहते हैं भाई आप थोड़ा सतर्क रहना कि भाई जीवन पर संकट ना आए। अभी इस, इस कुंडली में हमने क्या समझा है कि वो मंगल और मंगल लग्नेश के साथ बैठा, माने मारकेश के साथ बैठा हुआ है। तो वो आ, मंगल आपको पता है एग्रेसिव प्लैनेट है, अग्नि की बात करें तो अग्नि अस्त्र यानी पिस्टल से हत्या की गई थी। और तो आप लोग काफ़ी हद तक समझ पाए होंगे। हालांकि ये इस कुंडली को या महात्मा गांधी जी के जीवन को हम कोई बीस या पच्चीस मिनट में एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं, असंभव है। वो तो हम कई साल भी लगे रहे हैं। जैसे कई दफ़ा बोलते हैं लोग कि भाई मैं पंद्रह मिनट में बीस मिनट में चार्ट को कैसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ, वो आपकी बात एकदम सही है। ऐसे तो हम पंद्रह बीस साल भी लगे रहे, लेकिन हम डेली कुछ ना कुछ जानते रहेंगे अपने बारे में या किसी चार्ट के बारे में, तो उस थ्रेशोल्ड को पा, पा ही लेंगे। इसलिए कोई ऐसी जिद नहीं करनी है कि भाई मैं आ, पूरा एक ही दिन में जान के रहूंगा। धीरे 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 निरंतर लगे रहें। कोशिश करेंगे कुछ और बिंदुओं को भी आपके सामने इस प्रकार से रखें और अलग अलग कुंडलियां आपके सामने रखें, ताकि आप यश में और प्राप्तियों में अंतर कर पाएं, माने लक्ष्मी हाउसेज और विष्णु हाउसेज में अंतर कर पाएं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।